न्यूज रूम से देख रहे हैं आप हमारा मॉर्निंग प्राइम टाइम, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी कंडवाल। शुरुआत कर रहे हैं हम इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। बड़ी खबर Jammu Kashmir से, जहां पर सेना ने Lashkar के आतंकियों पर जबरदस्त प्रहार किया है। तीन आतंकवादियों के यहां पर होने की आशंका थी और इसको देखते हुए पूरे गांव को घेर लिया गया है, क्योंकि इसी गांव में इनके छिपे होने की आशंका है। सेना का ये ऑपरेशन अब जबरदस्त तरीके से यहां पर चल रहा है। हालांकि एहतियातन इस पूरे गांव को खाली करा लिया गया है ताकि जो वहां रहने वाले लोग हैं उन्हें किसी तरह का नुकसान इस एनकाउंटर से न पहुंचे। लेकिन अब सेना और पुलिस ने यहां पर आतंकियों को घेर लिया है। अजहर गांव इसका नाम बताया जा रहा है, Jammu Kashmir का बांडीपुरा इलाका, जहां पर यह मुठभेड़ जारी है। इसके अलावा खबरें और जगह से भी हैं। नौशेरा सेक्टर में फायरिंग की खबर है। सांबा सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग हुई जिसमें एक लड़की की मौत भी हुई है। Jammu Kashmir के अरनिया में भी सीज फायर का उल्लंघन हुआ है। पाकिस्तान की गोलीबारी में दो लोगों के जख्मी होने की खबर आ रही है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं हम। नौशेरा, इसके अलावा सांबा, बांडीपोरा में अलग एनकाउंटर चल रहा है। तो Jammu Kashmir के कई ऐसे इलाके जो अशांत हैं पाकिस्तान की तरफ से सीज फायर होने की वजह, सीज फायर तोड़े जाने की वजह से। और आपको बता दें, जब से भारत ने पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक किया है उसके बाद पचास से भी ज्यादा ऐसे मौके हुए हैं जब पाकिस्तान की तरफ से सीज फायर उल्लंघन किया गया है। जबरदस्त तरीके से पाकिस्तान बौखलाया हुआ है और इसलिए सर्जिकल स्ट्राइक के बाद से बार बार अलग अलग मौकों पर पाकिस्तान सीज फायर का उल्लंघन करता रहा है। नौशेरा से खबर आ रही है, सांबा सेक्टर से खबर आ रही है जिसमें एक लड़की की मौत की भी खबर सामने आ रही है। इसके अलावा बांडीपोरा से जहां हम आपको खबर बता रहे हैं, तीन आतंकियों के एक गांव में छिपे होने की आशंका है और उसको देखते हुए इस पूरे गांव को घेर लिया गया है। सेना और पुलिस का ऑपरेशन वहां भी चल रहा है। तो तीन बड़ी खबरें आपको Jammu Kashmir से हम बता रहे हैं। सांबा सेक्टर, इसके अलावा बांडीपोरा में एनकाउंटर चल रहा है, नौशेरा से भी खबर आ रही है। इसके अलावा अरनिया में भी पाकिस्तान की फायरिंग में चार लोग घायल हुए हैं। बीते बीते कुछ वक्त में ये देखा गया है कि पाकिस्तानी फौज पहले फायरिंग करती है, उस फायरिंग की आड़ में आतंकियों को भारतीय सीमा में दाखिल कराया जाता है और फिर इन आतंकी घटनाओं को अंजाम दिया जाता है। लेकिन सी जब से सर्जिकल स्ट्राइक हुआ है उसके बाद से सीज फायर उल्लंघन की घटनाएं बढ़ी हैं। पचास से भी ज्यादा बार पाकिस्तान की तरफ से उसके बाद से सीज फायर तोड़ा गया है और आतंकियों को भारतीय सीमा में दाखिल कराने का प्रयास किया गया है।